करनी थी वी हल्द पीपल के तरफ से वह यह कि एक छोटी से स्टोडी है पंदरा प्रीद करीब में मैं एक स्कूटी निकलेकर निकला था रोट पर एक बुजूर्ग इंसान मेरे स्कूटी को रूखे और बड़ा दुख में आको नहीं से बोला कि मुझे भूख लगी और मैंन रुपीज निकाले उनको दिये बोले बाबा आप खालू कहीं से मिले जो कुछ भी हो पाया अब से उसने बड़े प्यार से मुझे बोला कि लॉगडाउं चल रहा है कहीं दुकान नहीं खुली है पैसा लेकर हम क्या करेंगे अगर कुछ खुला खिला देते तो बहुत से अगर दस लोगा एक्स्ट्रा खाना बनाऊ तो मैं हर रोज उसको जरुवत मन्नों को दे सकता हूं बहुत स्मॉल थिंकिंग थी मेरी फिर मैं वापस अपने घर आया नेक्स्टे अपने खाने के साथ मैंने दस लोगा खाना एक्स्ट्रा बनाया और जाते वक्त उन लोग सब्सक्राइब करना चालो किया वहां से उसके बाद जब देखा कि मैं दस लोगा खाना लेके जा रहा हूं वह इनफ नहीं है कहीं जगों पर तीन दिन से खाना नहीं पका है बच्चे भुके हैं जो सरकार आखड़ा दे रही है जो मीडिया दे रही हूं से कई दूर है सच चाहिए रीएल फ्रेक्ट बिल्कुल नहीं हैं और और अरॉंण फोर मी मैं जहां रहता हूं और वर सिटीज पटना तो मैंने पैक्केट्स बनाने की अपने फ्रेंड्स अपने टीम से बात करें और फिर 10 15 15 20 25 30 मैंने पैकेट्स डिलेवर करना चालो कि और तुड़े वी व लुकुल ही नहीं बता सकता और यह सिर्फ मेरी वज़े से नहीं हमारे टीम के वज़े से हमारे लोगों के सपोर्ट की वज़े से मैं यह कर पाया और बहुत छोटी सी कोशिस थी पर मैं जानता हूं कि काफी नहीं है पूरीटी इंडिया क्ले काफी नही है पर ऐसी छोटी-छोटी कोसिस अगर इंडिया हमने हमें छोटी-छोटी कोसिस एक बड़ा रूप लेगी और हम ज्ञाधा ज्याधा छुटार 8 साना खिलाप आएंगे क्योंकि हम हर चीज के उपर सरकार के उपर जिमारी नहीं ठोप सकते कुछ हमारी भी responsibility बनती है और मुझे एक दिन याद आता है बहुत प्यारा सा जब हम लोग पूजा रखते थे पूजा पाठ रखते थे तो चंदा काटते थे मुर्ती बैठाते थे पर साथ सबके बाढ़ते थे देस्ट राइट टाइम कि जब लोग दुखी हैं उनके उपर प्रॉब्लम हैं उनको खाने का दिक्कत है लॉक्डाउन है उस वक्त भी हम यह काम कर सकते हैं उन लोगों के लिए गौर्मेंट क्या कर रही है क्या नहीं कर रही है उनका मैटर है पर हम अपने अराउंड जो लोग भूखे हैं उनको खाना दे सकते हैं उनको खाना खिला सकते हैं एक साथ मिलकर आगे बढ़ सकते हैं इसलिए हम लोग हर रोज का खाना हर रोज का उक्कार को हम लोग है जो अगर हम लोग खानाओं को पैकिंग नहीं करेंगे तो शायद हो खाना खा भी नहीं पाएंगे तो जब तक कि लोगडाउन चल रहा है जो यह सिच्विशन चल रही है तब तक हमें अपनी काउंटिंग्स बढ़ानी हैं और दो तरह के लोग हैं एक तो वो लोग हैं जो फेस्बूक बैट के डिलेवर करते रहते हैं थौट्स और अपने अपार्टमेंट बैट के कोरोना को अपने अंदर से सेफ करके अपने लोग को पोटेक्ट करके एक नया भारत बना रहे हैं पर नय भारत की वजूद इंसानियत होती है सबसे पहला किसी भी इंसान में तो अगर आप नहीं जा सकते हैं आप नहीं कर सकते हैं तो अपने शहर में उल्लों को सपोर्ट कर सकते हैं जो यह काम कर रहे हैं पहला दूसरा सपोर्ट कहीं तरह से होता है सही इंफ्रमेशन देना सही लोगों को कॉपरेट करना पी एम फेल की सी एम फंट सब नहीं मैंने मैं लेकिन आज हम लोग जो भी करते हैं उसका डेक्ट बेनिफिट लोगों तक पहुच रहा है और रियली इस वंडर्फुल तिंग्स और मैं नहीं सोचा था कि 15 अप्रिल को लिया हुए स्टेप्स आज इतना अच्छा हो जाएगा अगर कोई भी यह सोच रहा है करने को तो आप बिल्कुल भी देरी मत करो आप लोगों की मदद करें और यह सबसे बड़ी बात है और उसके दौरान अपने आपको सीफ रखें तो व अब लोगों कि जादा ज्यादा पेकट बना पाएं जोगों के लिए लड़ना जरूरी है यह बात अगर सबसे एंगे तो हम लोग ना कर सकते हैं पर समुन दे help those people's जो यह काम कर रहे हैं चाहे मैं हूँ चाहे मेरे से कई सारे लोग हैं जो यह काम कर रहे हैं जिनकी काम आपको चैनमीन लग रही है उनको आप सपोर्ट कर सकते हैं ताकि वो अपने काम को और